बॉल्यूड में लव अफियर को लेकर सुरू से ही बाते चलती आ रही हैं ऐसे में किसी स्टार्स को प्यार का मुकाम हासिल हुआ तो कोई आज भी दिल तूडने के बाद बॉल्यूड में अपनी धाक जमाई बैठे हैं फिल्मी दुनिया के के ऐसे नगीने हैं जो लव लाइफ में फ्लॉफ साबित हुए लेकिन बावजूद इसके आज फिल्म इंडस्ट्री इनके नाम से चानी चाती है जी हाँ इस कड़ी में सबसे पहले हम बात करेंगे सूपर हिट फिल्म मेकर करन जोहर की बॉल्यूड में डिरेक्टर की लिफ्ट में आज करन जोहर से उपर कोई नाम नहीं है लेकिन दुख इस बात का है कि करन आज भी सिंगल है हाला कि उन्होंने खुद बताया था कि उनका दिल खुबसूरत एक्टरेस ट्विंकल खनना पर आ गया था लेकिन उनका ये एक तरफा प्यार कभी परवान नहीं चड़ सका इसके बाद अगर बात हो बॉलिड के दबंग खान के बारे में तो आज बॉलिड के दिवानों का सिर्फ और सिर्फ एक ही सवाल है कि उनके भाई जान कब साधी करेंगे जी हाँ ये सवाल उनकी खुद की साधी से ज्यादा ज़रूरी हो गया है लेकिन आपको बता दी कि सलमान खान का सबसे पहले दिल खुबसूरत एक्ट्रेस एस और राय पर आया था लेकिन दोनों की ये महबत एक इतहासी बन कर रहे गी इसके बाद सलमान खान का नाम सौमया अली संगीत विजलानी और केटरना कैफ के साथ भी उचला और अब लुलिया वन्तूर को उनके साथ चोड़ा जा रहा है नेक्स्ट नाइन लाइफ नुजरूंग रिपॉर्ट झाल